हाई फ्रेंड्स आज हम देखने वाले है एवेंजर्स एंड गेम का रिवीव। साल 2008 में रिलीज हुई एवेंजर्स इंफिनिटी वार में आधे से जादा सूपर हेरो दूर बनने के पात से ही इस फिल्म का बेशबर से इंतिजार किया जा रहा है फिल्म की कहानी कि वही से श पैल स्पेस में नेबुला के साथ अकेले गूम रहे है वही बचेवे सारे सूपर हीरो अभी भी अपनों को खोने के गम में है और सबी सूपर हीरो चाहते है। स्थाईनों से ले नाक बत ला जी ला तबी एंट मैन उनकी नई उम्मीद बनकर आते हैं और वो सारे सुपर हिरोज को आकर बताते हैं कोई कौंटम थेयरी के जरिए वे अतित में जाकर थैनोस से पहले उन स्टोंस को हासिल कर सकते हैं और अगर ऐसा हुआ तो इंट्विनिटी वार की स्थिती ही नहीं बनेगी और उस जंग में जिनोंने अपनों को खोया है उन्हें वापस लाया चा सकता है इसके बाद सारे सुपर हिरोज एक जूट होकर थैनोस के खिलाब जंग छेड़ देते क्या सारे सुपर हिरोज स्टोंस हासित करने में काम्याब होंगे क्या अब ठैनाउस की बुरायों का अन्त हो पाएगा क्या Avengers अपने प्यारों को वापस ला पाते हैं इन सारे स्दिल चस्प सालों का आपको जवाब मिलेगा सिनेमा गरों में जब आप देखने जाएंगे Avengers End Game क्यों देखें ये फिल्म पावी सुपर हिरोस की फोज से लदिवी Avengers End Game आज के तोर की सबसे भव्य और महतुगांशी फिल्म बन चुकी है इमोशन और एक्शन एवेंजर्स की ताकत रही है और इस बार भी निर्थेशक द्वेने दशोकों की इस नफ्स को पकरते हुए एक्शन और इमोशन का तकड़ा टोस परोसा है क्योंकि फिल्म के क्लाइमेक्स तक आते आते आप एक फी भी एकी समय पर हस्त है, चीक्त है और रोना भी शुरूप कर देते फिल्म तीन घंटे की होने के बावजुद ये तीन घंटे कब निकल जाएंगे आपको पता भी नहीं चलगा इस फिल्म की एडिटिंग भी भूत ही शार्प है सवाच चुटकी ले है, चुटकी ले है, चुटी ले है और आपको मुस्कुराने पर विवश्च कर देते एवेंजर्स एंड गेम के स्पेशल इफेक्स पिछलिग फिल्म एवेंजर्स इंफिनिटी वार्स से एक कदम आगे लगते हैं तोनि स्टार्क का स्पेस में बटकना बहतरी इन धंग से फिल्म आया गया है तो आप इन फिल्म को जरूर जरूर सिन्यमा घरों में जाकर देखिए आपको अच्छा लगेगा अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेर और कमेंट्स जरूर कीजिए और साथे साथ अगर पसंद नहीं भी आया तो क्यों आपको ये वीडियो पसंद नहीं आए मुझे क्या क्या बदलाव करने चाहिए ये कमेंट्स में मुझे कमेंट्स जरूर दीजे ताकि मैं आच्छे अच्छे वीडियो आप तक लाता रहू थैंक यू